भीड़ में खड़ा होना मकसद नहीं है मेरा, भीड़ में खड़ा होना मकसद नहीं है मेरा, बल्कि ये भीड़ जिस लिए आती है वो बनना है मुझे। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार pvrstudy में। उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी क्लास एकदम बढ़िया चल रही है। इन्हीं उम्मीदों के साथ आज की आपकी एक और उम्मीद भरी क्लास शुरू होती है। math यानी ganit, ये जिंदगी भी एक ganit है और इस ganit को सुलझाने के लिए ये जो हम पढ़ाने जा रहे हैं ये वाली ganit आपको आनी चाहिए। मानते हैं कि नहीं? क्योंकि जॉब आप करें या ना करें, कुछ भी करें या ना करें, अगर आपको इस देश समाज में जीना है तो आपको math आना चाहिए। कहीं भी आप जा रहे हो आ रहे हो, लेन देन हिसाब किताब बहुत कुछ करना पड़ता है। भले आप अनपढ़ हैं, नहीं पढ़े, कुछ भी नहीं पढ़े, लेकिन फिर भी आपको करना ही पड़ता है। कुछ भी नहीं करेंगे, कम से कम शादी ब्याह होगा, लड़के बच्चे होंगे, उनको तो पढ़ाएँगे ना, कि उनको भी नहीं पढ़ाएँगे? तो उनको पढ़ाएँगे तो आपको भी कुछ आना चाहिए थोड़ा बहुत ना, कि वो क्या कर रहा है, गलत कर रहा है, सही कर रहा है। तो इसलिए भी पढ़ लीजिए, थोड़ा शर्म करिए। चलिए, सबका कमेंट मैं बोलूँगा, देखूँगा, लेकिन पहले थोड़ा सा मतलब की बात हो जाए तब मैं कमेंट देखूँगा बाद में। आज ये सेशन नंबर कौन सा है आप लोग बताएँगे? ट्वेंटी नंबर है ना भैया? इस बैच का ये लाइव नंबर ट्वेंटी है। तब तक आप लोग मुझे एक छोटा सा सवाल का जवाब देंगे, बहुत प्यारा सा नन्हा सा है। जीरो पॉइंट तीन दो into zero point one one into zero point zero zero दो, इसका मान क्या आएगा? कोई बता सकता है? कमेंट करिए, मैं बताऊँगा। आवाज कम आ रही क्या मेरी? नहीं, पूरा है ना? Zero level maths ये एक नाम ही नहीं, इसमें एक विश्वास और इसमें एक इमोशन भी छुपा होता है ना।
आज़ादी महोत्सव बैच इसका नाम है। आज एक नया अध्याय चलेगा जिसका नाम है घातांक एवं करणी, जिसे सर्ड्स एंड इंडिसेस बोलते हैं। ये बहुत ही आसान है। घातांक के हम आपको नियम बताएंगे, उन पर कुछ छोटे-छोटे कैलकुलेशन भी करवाएंगे। उसके बाद हम आपको करणी पढ़ाएंगे, शुद्ध करणी, मिश्रित करणी, सजातीय करणी, विजातीय करणी, संयुक्त करणी, संयुग्मी करणी, आ, और बहुत कुछ। हाँ, पूजा यादव जी आपका कमेंट आ रहा है। अनुज पाल, उमेश नायक, पंकज सिंह, राजन, स्वाति मिश्रा, सिम्मी सिंह, धीरज यादव, Mohsin Khan, motivate class power, Parveen Jat, Manish Chauhan और बुआ जी। बुआ जी सुन के घबराना नहीं, इनसे मैं दो दिन से नाम पूछ रहा हूं, बुआ जी अपना नाम नहीं बता रही, काफी शर्मा रही। नीलान सागर, एमडी, और भाई कहाँ गए एमडी तो कमेंट भाग गया। नीतीश, सतीश, अर्चना शर्मा, रितु कुमारी, अन्नू, राकेश चौहान, अरमान अली, आर्मी ए के सैतालीस, मकसूद आलम, ब्रजेश कुमार, प्रियंका पटैरिया। ऐसा ऐसा नाम है ना कि तुम्हारी आत्मा हिल जाएगी बोलने में। अब नहीं बोलेंगे, चलो अब सिर्फ बात करेंगे पढ़ाई पे। आइए, घातांक और करणी होता क्या है, इसको इंग्लिश में सर्ड्स एंड इंडिसेस बोलते हैं। सर्ड्स एंड इंडिसेस, ये एक में है दोनों, थोड़ा स्पेस हो गया बीच में, आप समझना उसको, ठीक है। आइए देखिए, इसका अभी तो आपको नहीं असर जनाई पड़ रहा होगा। जो क्वेश्चन मैंने दिया था इसका जवाब कौन नहीं दिया ना, सुमित प्रजापति ने आंसर बताया है, बहुत अच्छे Sumit. Chandrabali Yadav, very good. Percentage पढ़ाऊंगा तो इसको बताऊंगा, गुणनखंड वगैरह सब कुछ।
ठीक है, अब सिर्फ पढ़ाई होगी, बातचीत नहीं होगी, कुछ भी बात नहीं करेंगे। साथ ही मेरे घातांक का नियम, जब हम कैलकुलेशन करते हैं, स्पेशली कोई क्वेश्चन हल करते हैं इक्वेशन वाला, समीकरण या सर्वसमिका वाला, तो वहां पर इनका बहुत यूज होता है। फिर वहां पे नानी का मामी का मौसी याद आती है कि ये पढ़ा होता तो ठीक होता। आइए, जैसे क्वेश्चन यक्स का पावर सेवन इंटू यक्स का स्क्वायर तीन यक्स, इसको जो हल करने का तरीका है वो क्या है? वो ये है कि इसे आप तीन यक्स के पावर सात प्लस दो प्लस एक लिखेंगे। ये तरीका है, समझना अभी मैं कहां जाने वाला हूं। यानी मैंने मल्टीपल किया तो इनकी घातें जुड़ गई, सभी जो भी वेरिएबल्स थे। इसमें घातांक का पहला नियम लगता है। नियम लिखो, घातांक का नियम, पहला नियम, अगर बेस इक्वल है, पावर अलग अलग है, जैसे a का पावर m इंटू ए का पावर n इक्वल a का पावर m प्लस n हो जाता है। ये घातांक का पहला नियम है। अब ये नहीं जरूरी कि केवल दो ही पद होगा, ये पच्चीस पद भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो एक चीज और ख्याल रहे, नीचे का नंबर एक समान होना चाहिए पद। अगर यहाँ पर ए है तो यहाँ पर ए रहे, ये नहीं कि यहाँ पे B हो जाए यहाँ सी हो जाए, तब गड़बड़ हो जाएगा, उसका अलग नियम होता है। और घातें अलग अलग होनी चाहिए, मतलब जरूरी नहीं फिलहाल, एक रहेंगी तब भी जुड़ जाएगा, लेकिन बेस जो है सेम रहना चाहिए, ठीक है। तो ये घातांक के पहले नियम से हुआ। दूसरा नियम लिखिए, घातांक का पहला नियम आप समझ गए, एग्जाम्पल भी समझ गए। सेकंड नियम, भाग करने पर घातें घट जाती हैं, जैसे डिवाइड बाई ए का पावर एन, ये घातांक का सेकंड रूल है।
सभी समझ रहे हो कि नहीं? किसी को कोई डाउट? जल्दी नोट करिए। सनी बघेल, जर्रर अहमद, अरुण कुमार, उमेश, परवीन, अगस्त यादव, राकेश रोशन, सभी को समझ में आ रहा था? एक बार यस बोलिए, yes yes yes. Preeti Sharma ji most most welcome आपका pvrstudy परिवार में। गई क्या गई बिजली? तुम लोग गलती क्या है तुम समझते हो। चलो ये हो गया डन। इसका एक एग्जाम्पल समझिए क्योंकि ये जरूरी है। जैसे सेवन वाई का power five divide by three Y का पावर टू। देखो ये क्या सही है? इस पे बैठेगा का? नहीं बैठेगा। का है? क्योंकि इसमें बेस इक्वल है। इसमें देखो अलग अलग हो गया, इनको एक जैसे कर लो, सुंदर सुंदर लगे। ये लो, ऐसी अवस्था में ये सेवन वाई का पावर पांच माइनस दो हो जाएगा, ये आंसर हो गया। समझ में आया बुआ जी? मौसी जी आपको भी आया? आप बुरा नहीं मानना कि यहाँ पे सब आए हुए हैं, ये लोग अपना नाम बनाए तो मैं बोल रहा हूँ। लिख लो जल्दी से, मिटा रहा हूं ऊपर से, जल्दी करें, स्क्रीनशॉट लीजिए अगर आप यूट्यूब पे देख पा रहे हैं। अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो वहां भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, एप्लीकेशन में स्क्रीनशॉट नहीं होता है। अगले नियम पे चलें। सभी को समझ में आया? एक बार यस जरूर बोलें। देखिए कमेंट आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मोबाइल फोन को ऐसे करके पढ़ें, ऐसे करके, ऐसे करके पढ़ेंगे, ऐसे करके तो कमेंट नहीं दिखता है ना, ऐसे गायब हो जाता है, साइड में दिख रहा था फिर भी। चलो नियम नंबर तीन, देखिए अगर एक से अधिक पद एक में लिखे गए हैं तो उनको गुणा करके अलग अलग किया जा सकता है। जैसे A into B into C into D, या फिर ऐसे भी ना लिखो, ये एक अलग नियम है। ए बी सी डी इनकी कोई पावर अगर लगी है ऐसे, ध्यान से समझिए, लाइट गई है, थोड़ा अच्छे नहीं दिख रहे हैं, तो इनको हम अलग अलग लिख सकते हैं। ए का पावर एन इंटू बी का पावर एन इंटू सी का पावर एन, यानी सभी की घातें अलग अलग कर सकते हैं। ये तो वैसे हुआ जैसे एक किसान के चार बेटे हैं, उसके घर में कुल जो धन संपत्ति है पहले एक ही घर में है, क्योंकि किसान के घर में है ना वो। किसान की दुनिया छोड़ने के बाद चारों बेटे अलग अलग हो जाते हैं, अपना सब बांट लेते हैं, है ना। तो वैसे इसमें हो रहा है, ये पहले अभी संयुक्त है एक में, बाद में सब अलग अलग हो गए, लेकिन जो है इनके पास उसको लेके अलग होंगे ना। इनके पास क्या थी? इनके पास केवल घात थी, बस घात, वो घात यानी पावर, वो पावर लेके अलग हो गए, अलग अलग। इसको लिख लो फटाफट। परवीन कमेंट दिख रहा है, कल्पना निषाद, शुभम यादव, स्टूडेंट कैरियर, आलोक कुमार, सबका कमेंट दिख रहा है बाबू। चलो अब आगे देखो, क्वेश्चन समझो इस तरह का। आ, इस पर कोई एग्जांपल अगर अभी मैं विस्तार से क्वेश्चन कराऊंगा, अभी मैं एक एक करवा रहा हूं समझने के लिए बस। जैसे अगर ये ऐसे लिखा है तीन यक्स वाई जेड, इसकी घात अगर पांच है ना, ये उदाहरण है, तो इसे हम ऐसा लिख सकते हैं तीन का घात पांच, यक्स घात पांच, वाई घात पांच, जेड का घात पांच। लिख लीजिए, समझ में आया? सचिन कुमार बच्चा पढ़ाई कर लो तुम, फेमस साइंटिस्ट बाद में बनना है। और जो माइक्रोफोन लेके गए हो चुप्पे लाइक दे दो। समझ में आया? अगला नेक्स्ट। अच्छा ईमानदारी से बताओ, इसमें से कितने लोग लिख रहे हैं कॉपी पेन लेकर के, और कितने लोग तो ऐसे उड़ा दे रहे हैं, मतलब एक कान में जा रहा है एक से झरियाए जा रहे हैं। कितने लोग लिख रहे हो? नियम नंबर चार, आइए चलिए, नियम नंबर चार में क्या है समझना। अगर बेस समान है, घातें अलग अलग हैं, जैसे एन का पावर ए, एन का पावर बी, एन का पावर सी इंटू एन का पावर डी, तो इसको ऊपर में घातों को जोड़ के लिखा जाता है, ऐसे ऐसे लिखा जा सकता है। लवकुश यादव आ रहा समझ में? और भाई समझ दो लिया ना? हम्म, चलिए लिखिए। <laughs> देखो भाई तुम लोग कंफ्यूज नहीं होना, ये हम लोग के आपस की बात। उदाहरण देखिए, यहाँ पे समझिए, बेस इक्वल होना चाहिए, घातें अलग अलग होंगी तो उनको एडजस्ट किया जाता है। जैसे देखो, मान लो यक्स का पावर यहाँ ए है, ए तो ना करो तो अच्छा है। अरे ये वही हुआ यार, गुणा करने पर घातें जुड़ जाती वाला, पहला वाला ही तो है, पहला वाला ही तो है ना, उसमें केवल दो ही पद था, इसमें अधिक है। गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं, तो मैंने क्या किया, मल्टीपल किया, घातें जुड़ गई, और क्या हुआ, कुछ नहीं। चाहे देख लो, देखो बेस इक्वल होना चाहिए, तो यक्स की पावर क्या हो जाएगी, सब जुड़ जाएँगी, तीन धन पांच धन दो धन सात, यक्स की पावर सत्रह हो गया। किसी को कोई इंक्वायरी करना है बाबू, आपसे विनम्र निवेदन है, नंबर दिया गया है नीचे स्क्रीन पर, उस पर मैसेज करें, उस पर फोन करें दिन में। मैम लोग आप ही के लिए वेट करती रहती हैं, आप लोग फोन ही नहीं करते हो। अच्छा एक तो कल कमेंट कर रहा था कि जो मैम बात करती हैं वो आपकी मैम है, और कुछ अलग अलग तरीके का, तो जो तुम ज़्यादा सोचते हो ना बच्चा, इतना ना सोचा करो। इसको लिख लिए सभी लिख रहे हो ना, एक बार बताओ। हाँ यस, इसको मिटाना, भिगोना, फिर सुखाना भी पड़ता है। इतना देर में मैं सब कर लेता हूँ। अब छठवां नियम, जब घात के ऊपर घात हो, नारियल देखे हो, प्याज देखे हो ना, प्याज में कितनी परत होती है? कभी प्याज छील के रोए हो कि नहीं? महबूबा के याद में भले ना रोए हो, प्याज छील के जरूर रोए होगे। कहते हैं लड़के वैसे भी पत्थर के बने होते, रोते नहीं। देखो मेरे भाई, अगर ये ऐसा है, इनके ऊपर एन है, इसका मतलब जानते हो क्या होता है? इसका मतलब हम इसको ऐसे कर सकते हैं, ए का power m into m into m into m, final में यम इंटू एन हो जाएगा बस, ठीक है। देखो फाइनल में अगर इसको एक पद मान लें तो इसका मतलब होता है कि इसको बहुत बार एक में गुणा किया गया ऐसे। अरे भाई सीधी सी बात है, छोटा सा समझ लो साइड में। जैसे अगर तीन का घात पांच लिखा होता है, इसका मतलब तीन गुणा तीन पांच बार करते हैं ना, हम्म, ये होता है ना, पांच घात थी इसलिए पांच बार लिखा। तो वैसे ए का पावर यम के घात यन है, यन का मतलब ये अनंत बार है, यन बार, चाहे जितनी बार ले जाओ। लेकिन इसका एक शॉर्ट सोल्यूशन है लास्ट में कि ना तुम्हार बात ना हमार बात, इसको घातीय से गुणा कर देते हैं बस, डन। यानी फाइनल में अगर मैं बोलूं तो फाइनल में बस इतना कर लेते हैं, यही याद करने वाला मैन। लिख लो जल्दी से। Rajesh Yadav very good, Vandana Yadav, Alok Kumar, Pankaj, Priya Kumari, Mukesh Singh, Kalpana, Priya Singh. चलो जल्दी लिखो फटाफट, आगे बढ़े। बहुत ज्यादा इमोजी ना भेजो चाचा कोई भी, हाँ। चलो इसके पीछे का क्लास भी देखते चलो तभी समझ में आएगा। कोई भी वीडियो डाउनलोड नहीं करेगा, सभी ऑनलाइन देखेंगे, ठीक है। नया बैच एक अक्टूबर से आ रहा है, एक नया बैच एक अक्टूबर से आ रहा है जो यूट्यूब पे फ्री होगा। और भी एक दो नए बैच हमारे यहाँ शुरू हो रहे हैं, उनके बारे में अभी मैं दस मिनट बाद बात करूंगा।
रूल नंबर सात। यार छह कहाँ गया? वो तो कोष्ठक वाली बात थी। नियम नंबर छह, जब इसकी घात ऐसे यम हो, यम की घात यन हो और कोष्ठक ना लगा हो, कुछ ऐसा हो, इसका मतलब जानते हो? दोनों में थोड़ा बहुत अंतर होता है, दोनों में थोड़ा बहुत अंतर होता है। ये इसकी घात यम into यम into यम into dot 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 n ऐसे होता है, ठीक है। इसके बारे में एग्जांपल देंगे बाद में विस्तार से। रूल नंबर सेवन, नियम नंबर सातवां लिखो, A upon B power N. Umesh Nayak को ब्लॉक करो, ये बिना मतलब कचड़ा भेज रहा काफी देर से। देखिए इसमें क्या है, दोनों कोष्ठक में बंद है। जब इनको अलग करते हैं तो ए की घात अलग बी की अलग हो जाती है, बस ऐसे। जैसे मियाँ बीवी में लड़ाई हो जाती है तो वो जाके अलगे पल पड़ गए, वो जाके अलगे, बस मतलब अलग अलग हो गए बस, बाकी हैं अभी उसी घर में। समझ गए ना? ये हो गया। इसका एक उदाहरण लिख लीजिए छोटा सा, इसका उदाहरण। अ, जैसे मान लो कि पांच बटा सात है, इसकी घात दो है, तो इसको हम पांच का घात दो और सात का घात दो लिख के हल कर सकते हैं अलग अलग, ठीक है। यानी ये आपका पच्चीस हो जाएगा, ये आपका उनचास हो जाएगा, बस। ये एग्जाम्पल है छोटा सा। इनमें अभी बहुत सारे क्वेश्चन करवाऊंगा तो सब क्लियर हो जाएगा। जब मैं एक फार्मूला पूरा किया करूं तो इसे लिख लिया करो, तुम मुंह फैला के देखा ना करो। घातांक का नियम आठ, नियम नंबर आठवां लिखो। देखो भैया, जब इसमें घात के ऊपर घात घात के ऊपर घात, तब क्या होगा? M N O P Q ऐसे जब कंडीशन होती है तब क्या होता है? इसको स्मॉल में ही लिखो सारी पावर को। एम एन पी, समझना यहाँ पे। कैमरा की बैटरी डिस्चार्ज हो गई, आप लोग तीस सेकंड इंतज़ार करना, थोड़ा अंधेरा होगा, मैं तुरंत आ रहा हूँ, ठीक है? अब जाना नहीं कोई, सिर्फ़ दस सेकंड रुकना, जाना नहीं। इसको चार्ज में लगा देता हूँ, आया, आ गया हूं ना। इनका क्या होगा जरा समझना। ए का power M into N into P into Q, सबका गुणा कर लेते हैं बस, ये सिंपल तरीका है। इसका उदाहरण दिया जाए कि नहीं? आप लोग में से आधे से ज्यादा लोगों ने लाइक नहीं किया भाई, क्यों भैया? बाबू लाइक करो ना यार सभी। देखो आपकी भी थोड़ी जिम्मेदारियां हैं, बिल्कुल मैं दिल से कह रहा हूं, अंदर की आवाज है ये कि हम लोग एक दूसरे को समझ के चलें। हमारी जिम्मेदारी आपको पढ़ाना, बेहतरीन से बेहतरीन कंटेंट देना। आपकी जिम्मेदारी है क्लास को तुरंत आओ तो लाइक करो, अपने व्हाट्सएप स्टेटस में अपने बाबू सोना की दर्द और इमोशन को दिखाने की बजाय ये चीज दिखाओ उन्हें, वो भी सुधरेंगे, आप भी सुधरोगे लाइफ में और देश में कुछ अच्छा काम करोगे। हाँ, तो इसको भी कभी-कभी स्टेटस में लगा दिया करिए। अपने व्हाट्सएप ग्रुप में रिश्तेदारों को शर्म नहीं आनी चाहिए अच्छी चीज भेजने में, भेज दिया करिए। आपको भी पता है उन्हें कुछ नहीं आता, उनको भी पता है कि आपको नहीं आता, फिर एक दूसरे को बताने में क्या मुसीबत।
इसका उदाहरण देखिए। उदाहरण वैसे आज नहीं हो पाएगा, जाने दो। उदाहरण इसके सबके बाद में करवाऊंगा, पहले सूत्र केवल लिख लो बस, बहुत इंपॉर्टेंट है। कल मैं इनको सवाल करवाऊंगा इन पे सब पे, कल मैं क्वेश्चन करवाऊंगा इन सब पे, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि अगर कोई पावर माइनस में है तो इसको प्लस में किया जा सकता है ऐसे। जिनके छोटे छोटे एग्जाम्पल है बता दे रहा हूं, जो बड़ा हाई फाई है उनको एग्जाम्पल नहीं बता रहा हूं। इनके उदाहरण देख लो, जैसे x पावर माइनस फाइव है तो इसे ऐसे करके प्लस कर सकते हैं, या ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, दोनों। क्लास बिल्कुल फ्री होती है यूट्यूब पे, इसमें कुछ नहीं लगता है। जिनको मैथ नहीं आती ये सबके लिए है, कोई कोई भी पढ़ाई कर रहा है। चलो डन, मिटा दूं। स्क्रीनशॉट ले लिया करिए, जैसे पूरा हो तुरंत, देर ना किया करिए। कितने नियम लिखाया मैंने घातांक के अब तक, बोलो एक बार यस। अब तक मैंने घातांक के कितने रूल लिखवाए, याद रखना ये क्लास कक्षा पांच या कक्षा तीन चार वालों के लिए नहीं होती है, ये क्लास बच्चे वालों के लिए होती है। कुछ बच्चे भले जुड़े होंगे, बाकी इनको वो देखते हैं जो आपके मम्मी पापा के बराबर हैं, जो सी tet सुपर टेट दे रहे हैं, रीट का एग्जाम दे रहे हैं, यूपीएससी का सी सेट तीस नंबर से नहीं निकल रहा है, अधिकारी बनने का सपना है, टीचर बनने का, डॉक्टर बनने का, नीट जेई वाले जो हैं जिनका कैलकुलेशन बहुत कमजोर है, उनके लिए होती है स्पेशली। राम प्रताप, प्रिया सिंह, शिवम, सनी बघेल, अगस्त यादव, लौकुश, नीलान सागर, राजनाथ यादव, राजन, नितिन मिश्रा जी। जब यन बड़ा हो यम छोटा हो। अब देखना एक और नियम, ये कंपटीशन लेवल के रूल हैं सारे जितने भी घातांक है, बाकी basic में इतना नहीं है। इतने सारे घातांक के नियम आपको basic में नहीं मिलेंगे कक्षा चार पांच में, तीन चार हैं बस। लिखो, जब बेस समान हो घाते अलग अलग हो, बेस समान हो घाते अलग अलग हो।
यहाँ समझना, ये वन अपान ए का पावर यन माइनस यम हो जाता है जब यन बड़ा हो यम छोटा हो, नहीं यन बड़ा हो यम छोटा हो। चलो फटाफट डन, जल्दी डन करो, कंप्लीट। आ, देखो ये सीधा सा बात ये है, जैसे इसका उदाहरण देख लो लगे हाथ, जैसे तीन एक्स घात पांच है, नीचे भी तीन एक्स ही रहना चाहिए, इसकी घात अगर सात है तो ऐसी स्थिति में ये तीन एक्स की पावर सात माइनस पांच मतलब तीन एक्स का स्क्वायर हो सकता है, इसका ये मतलब था घातांक का। बस जल्दी करें, लिखें। शिवम त्रिपाठी जी कह रहे हैं मैं एमएससी हूं मैथ से, लेकिन फिर भी देख रहा हूं। बिल्कुल कोई भी इंसान कभी पूर्ण नहीं होता मेरे भाई, हमेशा सीखता है। जो भी आपको पढ़ाता है वो भी पढ़ता है, आपको आधा घंटा पढ़ाता है तो वो डेढ़ घंटा पढ़ता है, ऐसे नहीं पढ़ाता कोई। किस किस क्लास के लिए आप लोग सीख रहे हैं, क्या उद्देश्य है आपका? चौदह रूल है यार अभी तो इसमें। हाँ, माइनस घात वाले की घात प्लस की जा सकती है पद को पलट करके। कितने हो गए? दस। नियम नंबर ग्यारह, एक अपान बी, अगर इसकी घात माइनस है तो इसको बी अपान ए करके घात को प्लस कर सकते हैं। ये घातांक का आपका नियम नंबर ग्यारह है। आज समझा नहीं पाऊंगा, समझाऊंगा तो नियम नहीं हो पाएंगे पूरे, केवल नियम लिख लो, आज कल समझाऊंगा। किसी भी वेरिएबल्स का पावर जीरो, किसी भी वेरिएबल्स की पावर जीरो का मान हमेशा वन होता है, चाहे वो यक्स हो, कुछ भी हो, कोई भी ए से लेकर के जेड तक वाला लेटर हो।
अगर यम एक सम संख्या है, तेरह नंबर लिख लो, तो संख्या अगर अगर माइनस में है, उसकी घात लगी है कुछ भी, अगर वो संख्या सम है, घात घात सम है तो इसको प्लस किया जा सकता है बिना कुछ किए। चौदह नंबर, अगर ये घात विषम है तो ये माइनस ऐसे जाएगा। कैलकुलेशन में ये एकदम संजीवनी की तरह काम करेंगे, जैसे संजीवनी बूटी प्रभु हनुमान जी लाए थे लक्ष्मण जी के लिए, उस मुसीबत में काम आई थी ना, वैसे ये मैथ के कैलकुलेशन में काम आएंगे ये सभी। कोरोना के समय में पैरासीटामॉल की जितना कीमत थी उतना कीमत से दस गुना ज्यादा इसकी कीमत है। एक्चुअली मैं शिवम त्रिपाठी की वाइफ हूँ, उनकी आईडी से देख रही हूँ। अब भैया मुझे नहीं पता कौन वाइफ है कौन हस्बैंड है और क्या क्या कैसे कैसे है, आप लोग जाने, हमें सिर्फ इतना मतलब है कि आप देख रहे हैं बस। इन सब लफड़ों से अभी मैं बहुत दूर हूँ। ठीक है, तो क्लास को बंद किया जाए। आप सभी कहाँ कहाँ से हैं, अपने जिले का नाम बताएंगे। जैसे आपकी क्लास प्रयागराज उत्तर प्रदेश से हो रही है, अब मैं बिना रुके बोलूंगा क्योंकि अब मेरे पास टाइम बहुत कम बचा हुआ है और इसके बाद मुझे जस्ट btc यानी कि DELED की क्लास करवानी है, तो मुझे थोड़ा फास्ट तो चलना ही पड़ेगा। अब आपको अपना दिमाग टू एक्स स्पीड में सुनने की क्षमता वाला बनाना होगा। आज बिहारी भाई बहुत जुड़े हुए हैं, राकेश जी नवादा बिहार से हैं, छतरा झारखंड से शुभम जी हैं, उड़ीसा से हैं राजन, इनको लैंग्वेज की प्रॉब्लम है तो भैया हिंदी सीखिए, आज हिंदी दिवस है। फर्रुखाबाद से प्रिया सिंह हैं, छत्तीसगढ़ से ऋचा मौर्य हैं और कोखराज कौशाम्बी से पंकज हैं, मधेपुरा से आदित्य हैं, रामपुर से अनुज हैं और टीकमगढ़ परवीन हैं, आगरा से सनी हैं, आजमगढ़ से शिवम है, मुरादाबाद से नीलान सागर हैं और सिरोही राजस्थान से नारायण माली हैं, कटिहार से हैं राम प्रताप जी, जमुई से मोनी है, सिद्धार्थनगर से अगस्त यादव हैं, मिश्रा जी उन्नाव से हैं, मुकुल सिंह प्रयागराज से हैं, मोहन ठाकुर सहरसा बिहार से, गोपालगंज से बुलेट अंसारी हैं, लखनऊ से हरीश रावत हैं और जौनपुर से आदित्य कुमार हैं, सिरोही राजस्थान से। भाई देखो मैं ऐसे बोलूँगा तो सब पागल हो जाएँगे आधा ज़्यादा। <laughs> क्योंकि कमेंट तेज़ी के साथ निकल रहा है तो मुझे पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, फ़िलहाल अच्छी बात है, आप लोग बहुत जगह से जुड़े हैं, काफ़ी दिल खुश हो गया एकदम। अब मैं कैसे दिखाऊँ आपको? कीर्ति प्रजापति उत्तराखंड से हैं, यानी मुझे पता चल रहा है लगभग में कि जो भी कैंडिडेट जुड़े हैं कम से कम दस राज्य से तो है ही। मैं सबका कमेंट नहीं देख पा रहा हूँ। आंध्र प्रदेश से भी हैं, उड़ीसा से तो आ ही रहा है, कोलकाता से भी हैं, छत्तीसगढ़। ठीक है, बहुत बहुत थैंक यू आप सभी को दिल से धन्यवाद। दस बजे से मैं फिर से लाइव आ रहा हूँ PVR study इलाहाबाद चैनल पर। आप लोगों से एक निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें।